तो बच्चा लोग once again welcome back to the class. देखो यार, Indian economic development chapter number one Indian economy on the eve of independence हम लोग पढ़ रहे थे और इसके अभी तक सिर्फ दो टॉपिक यानी कि दो ही वीडियोस अपलोड की हैं। पहले पार्ट में फीचर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी, दूसरे पार्ट में agriculture sector on the eve of independence. और बच्चा लोग आज की क्लास दो छोटे-छोटे टॉपिक्स की बात करेंगे, जिसमें सबसे पहले Industrial Sector होगा और दूसरा Foreign Trade होगा। यानी कि आजादी के टाइम पे हमारे देश का Industrial Sector कैसा था और आजादी के टाइम पे हमारे देश का विदेशी व्यापार यानी कि Foreign Trade कैसा था, एकदम डिटेल में समझेंगे। चलो एक एक से बात करते हैं। सबसे पहले आते हैं Industrial Sector पर। देखो बच्चा, Industrial Sector बेसिकली इंडस्ट्रीज की बात कर रहे हैं। यार देखा जाए तो ब्रिटिशर्स से पहले हमारे देश का Industrial Sector बहुत अच्छा था। पहले भी हम लोग बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो एक्सपोर्ट करते थे, जैसे जूट हुआ, सिल्क हुआ, कुछ आयरन प्रोडक्ट्स हुए, स्टील प्रोडक्ट्स हुए, ये सारे प्रोडक्ट्स हम लोग, और हाँ हैंडीमेड्स, हैंडीक्राफ्ट्स बिजनेस, हैंडीक्राफ्ट्स के जो प्रोडक्ट्स थे वो भी हम लोग ब्रिटिशर्स से पहले काफी एक्सपोर्ट करते थे। ठीक है, वैसे ही भारत कला के मामले में जाना जाता है, तो हैंडीक्राफ्ट का अच्छा चलन था हमारे देश में। अगर हमारे देश के Industrial Sector की बात करो तो बेसिकली मान के चलो हैंडीक्राफ्ट्स की बात तो करनी ही पड़ेगी। बट यार जहां ब्रिटिशर्स आए, ब्रिटिशर्स ने डी इंडस्ट्रियलाइजेशन किया, यानी इंडस्ट्रियल पॉलिसी को वापस से चेंज किया, और फिर इन्होंने हमारे देश के Industrial Sector को अच्छे तरीके से एक्सप्लॉइट किया, बर्बाद किया। ठीक है, चलो तो रीड आउट करते हुए चलेंगे, एक एक बातों को ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले सिस्टमैटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। देखो यार एक शब्द आया है डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, समझ लो। इंडस्ट्रियलाइजेशन मींस इंडस्ट्रीज का एस्टेब्लिशमेंट करना, और डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब जो इंडस्ट्रीज ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड हैं उन्हें वापस से, उन्हें वापस से आ, कह सकते हैं कि दोबारा से आ, बनाना या फिर दोबारा से उनका स्ट्रक्चर डिजाइन करना, वो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। तो systematic deindustrialisation is the term that describe the status of industrial sector during the British rule. तो ब्रिटिश रूल के टाइम पे ब्रिटिशर्स ने हमारे देश के Industrial Sector को क्या किया, डी इंडस्ट्रियलाइज्ड। अब देखो क्या मोटिव था, डी इंडस्ट्रियलाइज्ड क्यों किया, समझो। तो the motive behind the systematic deindustrialization during the British rule India was twofold. दो खास मोटिव थे। पहला, पहला motive to exploit India's wealth of raw material. तो ब्रिटिशर्स चाहते थे कि भारत की जो वेल्थ है, भारत के अंदर जो रॉ मटेरियल उत्पन्न हो रहा है, काम करो उसे नष्ट करो, उसे चौपट करो। कैसे करो? रॉ मटेरियल को लेके चलो ब्रिटेन, और ब्रिटेन में हम इंडस्ट्रीज लगाएंगे, ब्रिटेन में हम सामान बनाएंगे, और सामान बना के नालायकों को बेचने भी कहाँ आना है? भारत। मतलब यार ये लूटने का तरीका देखो कि तुम रॉ मटेरियल यहीं से लेके जाओ, अपने यहाँ सामान बनाओ और बेचने भी, पैसा कमाने भी कहाँ हो? भारत। यार ये इन्होंने बड़े तरीके से लूटा था भारत को ब्रिटिशर्स ने। देखो तो, तो एंड प्राइमरीली प्रोडक्ट जैसे कॉटन हुआ, जूट हुआ, ये सारी चीजें हम लोग एक्सपोर्ट करते थे किसे? ब्रिटिशर्स को, ठीक है। It was required to fulfill the emerging needs of the industrial inputs in the wake of industrialization revolution in Britain. तो जो ब्रिटेन में काफी ज्यादा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ था, ब्रिटेन के अंदर काफी सारी इंडस्ट्रीज डेवलप हुई थी, उनके अंदर इंडस्ट्रीज में रॉ मटेरियल की कमी को पूरा करने के लिए ब्रिटिशर्स रॉ मटेरियल कहां से ले गए? भारत से। बेसिकली कौन कौन सी चीज लेके गए? जूट हुआ, सिल्क हुआ, इंडिगो हुआ, कॉटन हुआ, ये सारी चीजें। तो पहली बात की हमने यहां पर समझ लो एक्सपोर्ट की, कि रॉ मटेरियल को हमने एक्सपोर्ट कर दिया, ब्रिटेन भेज दिया। अब ब्रिटिशर्स को सामान बेचने भी कहाँ आना था? भारत, ठीक है। सेकंड पॉइंट हमारे पास यही है, to exploit India as a potential market for the industrial products of Britain. तो जो ब्रिटेन के अंदर इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स बने उनको ब्रिटिशर्स ने आके बेचा भी कहाँ? भारत के अंदर ही। यानी भारत से एक तो रॉ मटेरियल ले गए, दूसरा सामान बना के बेचने भारत, ठीक है। सो इस प्रकार से यार ब्रिटिशर्स ने बहुत तरीके से लूटा हमारे देश को। चलो कुछ ऑब्जर्वेशंस पढ़ते हैं, कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है डिके ऑफ हैंडीक्राफ्ट। बच्चा एक है हैंडीक्राफ्ट वर्ड्स, एक है डिके वर्ड। डिके मींस पतन, नष्ट कर देना। किसको नष्ट किया? हैंडीक्राफ्ट को। अगेन हैंडीक्राफ्ट तो समझ गए ना, वो सभी लोग जो हाथ से सामान बना, ठीक है। और बार बार बता चुका हूं, आजादी से पहले हमारे देश का अगर Industrial Sector कुछ था वो था हैंडीक्राफ्ट। हमारे देश का Industrial Sector इन्हीं के लिए जाना जाता था। वैसे देखा जाए तो कोई हैवी इंडस्ट्रीज हमारे देश में नहीं थी, कोई बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज हमारे देश में नहीं थी, लेकिन हाँ भारत कला के मामले, भारत इन सब के लिए जाना जाता था। लेकिन ब्रिटिशर्स ने यार बहुत तरीके से एक्सप्लोइट किया। कैसे एक्सप्लोइट किया? ब्रिटिशर्स ने एक पॉलिसी लागू की थी जिसका नाम था डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी। जरा इसे भी समझ लो। डिस्क्रिमिनेटिव, डिस्क्रिमिनेटरी जो वर्ड है वो डिस्क्रिमिनेशन बना है, यानी कि भेदभाव वाली पॉलिसी के बारे में एक बार और बता चुका हूं, ठीक है। डिस्क्रिमिनेटरी भेदभाव वाली पॉलिसी, अब कैसे भेदभाव किया इन्होंने वो समझना। देखो भारत के हैंडीक्राफ्ट्स एक तो भारत के अंदर अपना सामान बेचते थे, दूसरी चीज विदेश में जाके भी सामान बेचते थे। कौन? हमारे देश के हैंडीक्राफ्ट। अब ब्रिटिशर्स ने क्या किया, हमारे देश के हैंडीक्राफ्ट्स के ऊपर, हमारे देश के हैंडीक्राफ्ट्स के ऊपर हैवी एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी, बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट ड्यूटी, एक्सपोर्ट टैक्स लगा दिया, जिससे हैंडीक्राफ्ट्स एक्सपोर्ट ना कर पाए। दूसरी चीज, दूसरी चीज जो हैंडीक्राफ्ट्स थे हमारे देश में सामान बेचते थे। अब ब्रिटिशर्स ने क्या किया, मशीन से बने हुए सामान भारत में ले। अब आप समझ रहे हो, मशीन से बने हुए सामान जनरली सस्ते होते हैं, जनरली शेप साइज स्ट्रक्चर थोड़ा सा अच्छा होता है, कम कॉस्ट में बन जाता है, तो हैंडीक्राफ्ट्स की तो समझ लो कि लंका लग गई। एक्सपोर्ट कर नहीं सकते, हैवी एक्सपोर्ट ड्यूटी है, देश के अंदर सामान बेच नहीं सकते क्योंकि ब्रिटिशर्स मशीन से बना हुआ सामान लेके आ रहे हैं, तो हैंडीक्राफ्ट्स का हाल तो बेहाल हो गया। अच्छा, आप लोग पूछोगे सर डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी, यहाँ भेदभाव क्या हुआ वो भी सब देखो यार। आप भारत से ब्रिटेन रॉ मटेरियल आप लेके जा रहे हो, रॉ सिल्क ले जा रहे हो, जूट ले जा रहे हो, इंडिगो ले जा रहे हो, कॉटन ले जा रहे हो, जब आप भारत से रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट कर रहे हो ब्रिटेन में तो कोई टैक्स नहीं देना, tax free export of raw material. दूसरी चीज, जब आप ब्रिटेन से फिनिश्ड गुड्स भारत लेके आ रहे हो, ठीक है, भारत के अंदर क्लोथ्स लेके आ रहे हो, फिनिश्ड गुड्स लेके आ रहे हो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से, तो भी कोई टैक्सेस नहीं ले, ठीक है। तो ब्रिटेन में सामान ले जाओ, ब्रिटेन से बना हुआ सामान भारत लेके आ जाओ, कोई टैक्सेस नहीं। But at the same time अगर इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स अपना एक्सपोर्ट करते थे तो उनसे हैवी एक्सपोर्ट ड्यूटी वसूली जाती थी, इसीलिए इसको बोलते हैं discriminatory tariff policy of the state, क्योंकि यहाँ डिस्क्रिमिनेशन था, भेदभाव था। ब्रिटेन से एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने पे कोई टैक्स नहीं, लेकिन हैंडीक्राफ्ट्स के ऊपर हैवी एक्सपोर्ट ड्यूटी। चलो तो और रीड आउट करेंगे और बेटर तरीके से लोग समझेंगे। तो देखो, British found India as the best source of raw material as well as best market. बाकी देखो कैसे एक्सपोर्ट किया वो समझ लो। टैरिफ फ्री एक्सपोर्ट किया रॉ मटेरियल भारत से, कहां? ब्रिटेन में। दूसरी चीज टैरिफ फ्री इंपोर्ट, ब्रिटिशर्स ने फिनिश्ड गुड्स भारत के अंदर बिना किसी टैरिफ फ्री बोले तो टैक्स फ्री इंपोर्ट किया, but at the same time heavy duty was placed on the export of the handicraft product. बाकी आप लोग समझदार हो, ठीक है। तो ब्रिटेन में एक्सपोर्ट करो, ब्रिटेन से इंपोर्ट करो, कोई टैक्स नहीं, लेकिन सेम टाइम पे इंडियन हैंडीक्राफ्ट अगर एक्सपोर्ट करते थे तो उन पे हैवी एक्सपोर्ट ड्यूटी चार्ज की जाती। चलो पहला पॉइंट था डिके ऑफ हैंडीक्राफ्ट्स, हैंडीक्राफ्ट्स का पतन। चलो भाई आगे आओ, तो अभी आ जाओ, सेकंड पॉइंट है ब्लीक या फिर नोटेशनल ऑफ मॉडर्न। देखो देश के अंदर जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज ग्रोथ थी वो ब्लीक या फिर नोटेशनल।
ब्लीक या फिर नोटेशनल क्या होता है? बहुत ही कम या फिर ना के बराबर, हम लोग ब्लीक या फिर नोटेशनल बोलते हैं। तो मॉडर्न इंडस्ट्रीज की ग्रोथ कैसे थी? बहुत ही ज्यादा कम, बहुत ही कम। अब कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज थी जिनका डेवलपमेंट हुआ था आजादी के टाइम पे मॉडर्न इंडस्ट्रीज, जरा हम लोग देख भी लेते हैं, ठीक है। तो रीड आउट करो, under the British Raj modern industry saw only a bleak growth, बहुत ही कम ग्रोथ थी। It was only in the second half of the 19th century that the modern industry showed its emergence. बाकी पांच ऑब्जर्वेशन है, ये ऑब्जर्वेशन ध्यान से पढ़ो क्योंकि यहां से यार एक एक नंबर में कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं आपसे। देखो सबसे पहले तो इनिशियली स्टार्टिंग में cotton and jute textile mills were setup. बच्चा कॉटन और जूट टेक्सटाइल मिल्स का कुछ हद तक सेटअप हुआ, ठीक है। चलो भाई cotton industry, textile industries mills लगी। इसके बाद in the beginning of the twenty century iron and steel industry came up and Tata iron and steel company, ध्यान रखना बच्चा इसे टिस्को बोलते हैं, ये सेटअप हुई 1907 में। तो यहां से क्वेश्चन बन सकता है टिस्को का एस्टेब्लिशमेंट यानी Tata iron and steel company कब बनी? 1907 में, ठीक है। उसके बाद और आओ, there was hardly any capital goods industry in India. तो भारत के अंदर कोई भी खास कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज नहीं थी। अच्छा बच्चा, कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज पता है कौन सी होती है? वो इंडस्ट्रीज जो कि मशीन्स का प्रोडक्शन करती है, ठीक है। और आओ, तो contribution to the new industrial sector in the gross value added और gross domestic product in the economy remained extremely low. तो बच्चा जो कंट्रीब्यूशन था नई इंडस्ट्रीज का जीडीपी में वो बहुत ही ज्यादा कम था, कि वैसे यार न्यू इंडस्ट्रीज भी तो बहुत कम ही थी, ठीक है। और एक लास्ट पॉइंट है दी स्टेट, स्टेट बोले तो गवर्नमेंट की बात हो रही है, राज्य यानी गवर्नमेंट की बात हो रही है। The state participation in the process of modern industries was limited. तो जो स्टेट का पार्टिसिपेशन था, गवर्नमेंट का पार्टिसिपेशन था Industrial Sector में, वो बहुत लिमिटेड था, बहुत कम था, ठीक है। तो बेसिकली सेकंड पॉइंट ब्लीक या फिर नोटेशनल ग्रोथ भी आप लोग समझ गए। अब बच्चा ये था Industrial Sector. आप कहोगे सर दो पॉइंट, हाँ बच्चा सिर्फ दो ही पॉइंट थे आपकी बुक में, दो पॉइंट के अंदर ही तो इतनी कहानी हो गई यार। ऐसे ही Foreign Trade पढ़ो, Foreign Trade भी पढ़ोगे तो कोई खास पॉइंट नहीं है, दो से तीन पॉइंट ही है, बट जो भी है बहुत इंपॉर्टेंट। आओ बच्चा तो अभी बात करते हैं Foreign Trade, बोले तो विदेशी व्यापार, यानी कि क्या एक्सपोर्ट करते हो, क्या इंपोर्ट करते हो, भारत की क्या स्थिति थी और कैसा है, जरा बात करते हैं। तो अच्छा सबसे पहले तो आप जानते हो ब्रिटिशर्स से पहले, ब्रिटिशर्स से पहले की बात करता हूं, भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता। क्या कहा जाता था? सोने की चिड़िया। भारत के अंदर बहुत ज्यादा गोल्ड था पहले, बहुत ज्यादा। इसके अलावा भारत मसालों के लिए जाना जाता था, स्पाइसेस के लिए। बाकी कॉटन हुआ, सिल्क हुआ, जूट हुआ, भारत के अंदर भर भर के मौजूद था। वो तो खुद किस्मती हमारी कि ब्रिटेन ने यार, वरना हमारे पास बहुत कुछ था, रिसोर्सेज हमारे पास बहुत ज्यादा थे। ठीक है, कुछ बातें, कुछ इंपॉर्टेंट बातें सुनिएगा। तो India had acquired eminence in the era of foreign trade since ancient time. तो बच्चा बहुत पहले समय से ही भारत अच्छा खासा था Foreign Trade के मामले में, विदेशी व्यापार के मामले में जाना माना देश है भारत। ठीक है, तो the Romans use to call India the sink of world bullion. बच्चा याद कर लो, इसे लिख लो। ठीक है, अगर आपसे पूछे भारत को the sink of world's bullion किसने कहा, याद रहेगा रोमन्स ने। या फिर आपको इस प्रकार से पूछे कि रोमन्स को भा-, रोमन्स ने भारत को किस नाम से आ, बोला, तो आप याद रखोगे the sink of world's bullion. अगर आपसे पूछे क्यों बोला भाई ऐसा, क्योंकि आप बता सकते हो भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, भारत के पास गोल्ड और रिसोर्सेस बहुत ज्यादा मौजूद थे, जैसे स्पाइसेस हुआ, आ, सिल्क हुआ, जूट हुआ, बाकी ये सारी चीजें। ठीक है, बहुत हैवी क्वांटिटी मौजूद थी भारत के अंदर, आगे चल के लिखा भी हुआ है। चलो, but the Britain rule in India brought an end to the it. But जबकि ब्रिटेन आए तो ब्रिटिशर्स ने समझ लो भारत के अंदर सत्यानाश कर दिया, भारत के अंदर सारी चीजें धीरे धीरे करके समाप्त कर दी। चलो देखते जाओ। तो India was a well known exporter of finished goods. बच्चा आजादी से पहले, न, आजादी से पहले छोड़ो, ब्रिटिशर्स से पहले, ब्रिटिशर्स से पहले भारत किस, किस लिए जाना जाता था? Exporter of finished goods. ध्यान रखना, भारत फिनिश्ड गुड्स को एक्सपोर्ट करता था पहले, बट यार ब्रिटिशर्स ने लूटा ना आके, ब्रिटिशर्स ने हमें उल्टा बना दिया, हम लोग रॉ मटेरियल का एक्सपोर्ट करने लगे थे। चलो, तो फिनिश्ड गुड्स सच एज, देखो क्या क्या एक्सपोर्ट करते थे, cotton, silk, textile, iron goods, woods goods, ivory work and precious stones, ये सारी चीजें हम पहले एक्सपोर्ट करते थे। But the Britain converted India into a net exporter of raw material and importer of finish. तो यार किस्मत की बात यह है कि ब्रिटेन ने हमें अपोजिट कर दिया, हमें एक्सपोर्टर बना दिया रॉ मटेरियल का, इंपोर्टर बना दिया फिनिश्ड गुड्स का, जबकि हम पहले बहुत अच्छे। तो आप समझ रहे हो ना कि हमारा देश अगर कहीं पिछड़ा हुआ है बैकवर्ड इकोनॉमी है तो बच्चा उसमें ब्रिटेन का बहुत बड़ा हाथ है, ठीक है। इनसे पहले, ब्रिटिशर्स से पहले हम बहुत अच्छे हुआ करते थे। चलो भाई कुछ पॉइंट्स हैं, पॉइंट वाइज पढ़ेंगे। सो आजादी के टाइम की बात करें तो वही पॉइंट है। तो net exporter of raw material and importer of finish, दो चीजें आ गई। एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल, तो हम लोग रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट करते थे। क्या क्या एक्सपोर्ट करते थे बच्चा, अब तो शायद रट गया होगा आपको, जैसे raw silk, cotton, wool, jute, indigo, sugar etcetera, ये सारी चीजें हम लोग एक्सपोर्ट करते थे किसे, ब्रिटेन को, ठीक है। तो at the same time it become net importer. अब हम लोग इंपोर्ट भी करते थे। क्या क्या इंपोर्ट करते थे? फिनिश्ड गुड्स, चाहे तो कोई मशीन्स हो, वो सारी चीजें हम लोग क्या करते थे, ब्रिटेन से इंपोर्ट करते थे। तो याद रहेगा पहला point, exporter of raw material, importer of finished goods. चलो सेकंड पॉइंट पर आ जाओ। सेकंड पॉइंट है मोनोपोली। याद होगा माइक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़ा था, मोनो सिंगल पॉली सेलर, यानी एकमात्र सिंगल। तो monopoly control of India foreign trade, India के जो Foreign Trade का था मोनोपोली कंट्रोल, एकमात्र कंट्रोल किसके हाथ में था? भारत के विदेशी व्यापार का एकमात्र कंट्रोल था ब्रिटेन के हाथ। पचास परसेंट से ज्यादा, आधे से ज्यादा व्यापार हम लोग ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिशर्स के साथ ही एक्सपोर्ट करते थे, ब्रिटिशर्स से ही इंपोर्ट करते थे, ठीक है। अच्छा, पचास परसेंट के अलावा और किस किस से करते थे वो भी आपको बताता हूं, जैसे चाइना हुआ, पर्सी हुआ, श्रीलंका हुआ। चलो बताता हूं, एक एक से रीड आउट करो पहले तो। तो during the British rule export and imports of the country came under monopoly control of the British government, ठीक है। इन दिस कॉन्टेक्ट दो ऑब्जर्वेशन दे रखी है, ये दोनों पढ़ो, जल्दी से पढ़ो, इंपॉर्टेंट। तो more than fifty percent of the India foreign trade directed towards Great Britain. अच्छा बताया ना, आधे से ज्यादा विदेशी व्यापार किसके साथ था? ब्रिटेन के साथ। और बाकी बचा हुआ किस किस के साथ था? चाइना हुआ, सीलोन, सीलोन ध्यान रखना, श्रीलंका का पुराना नाम था सीलोन, याद रखिएगा आप लोग, पूछा जा सकता है, एंड पर्सिया, ठीक है। The control of Britain over India foreign trade intensified after the opening of Suez Canal in 1869। अच्छा, एक और आगे आने वाला क्वेश्चन, सुएज कैनाल का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ? 1869 में। सुएज कैनाल है क्या? सुएज कैनाल है एक समुद्री रास्ता भारत और ब्रिटेन के बीच में, जिससे जो सामान है बल्क में आसानी से भारत में से ब्रिटेन पहुंच जाए और ब्रिटेन से भारत में आ जाए। तो यार जो भारत और ब्रिटेन के बीच में एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम था वो सुएज कैनाल के बनने से बहुत आसान हो गया। सुएज कैनाल कब बनी थी? 1869 में, याद रहेगा ना, 1869। चलो ये था पहला पॉइंट, शायद याद हो गया होगा। पचास परसेंट आधे से ज्यादा व्यापार किसके साथ? ग्रेट ब्रिटेन के साथ। ब्रिटेन के अलावा और किस किस के साथ करते थे व्यापार? तो चाइना हुआ, सीलोन यानी श्रीलंका हुआ और परसी हुआ, पर्सिया, याद रहेगा ना। चलो नेक्स्ट पॉइंट आओ।
तो while export of primary products यानी raw material from India, supply input to the British industry, import of finished goods. तो सेकंड पॉइंट खास नहीं लिखा हुआ है, यही लिखा हुआ है, एक्सपोर्ट करते थे रॉ मटेरियल भारत से ब्रिटेन को, ब्रिटेन की इंडस्ट्रीज को, और इंपोर्ट करते थे वहां के बने हुए फिनिश्ड गुड्स। ठीक है, तो ये था second point, monopoly control of India foreign trade. अब आ जाओ बच्चा थर्ड पॉइंट पे, और आई थिंक सो आखिरी पॉइंट पे। तो थर्ड पॉइंट है सरप्लस ट्रेड। अरे भैया ट्रेड भी सरप्लस, प्रॉफिट में थे हम लोग, रॉ मटेरियल बेच रहे हैं, फिनिश्ड गुड्स ले रहे हैं, इतना सब करने के बावजूद surplus trade, but only to the benefit of the British. यार हम लोग थे तो प्रॉफिट में, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने पर भी हम लोग सरप्लस प्रॉफिट कमाया, लेकिन उसका बेनिफिट हमारे देश को नहीं मिला, उसका बेनिफिट भी ब्रिटिशर्स ने अपने ही कामों में निकाला। तो इसलिए भी यार हमारा देश काफी बर्बाद रहा, क्योंकि भले चलो इतना कुछ किया, एक्सपोर्ट हमने रॉ मटेरियल किया, प्रॉफिट कमाया, लेकिन प्रॉफिट को यूटिलाइज नहीं, यूटिलाइज भी किसने किया? British government. चलो आओ जरा रीड आउट करेंगे। तो surprisingly during the British regime our export exceed import. तो हमारे एक्सपोर्ट ज्यादा थे, इंपोर्ट कम थे, इसलिए हम लोग सरप्लस में थे, प्रॉफिट में थे। ठीक है, so it implied a surplus of balance of trade. तो ऐसे हम लोग बैलेंस ऑफ ट्रेड सरप्लस में थे, but this surplus was owing largely to the export of, ये सरप्लस था कैसे? एक्सपोर्ट करने से रॉ मटेरियल की, जो कि हमारा साइन भी है बैकवर्डनेस का, कि हम लोग रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट करते थे। चलो, despite the surplus trade, supplies of several essential commodities जैसे फूड ग्रेन्स हुआ, क्लोथ हुआ, ये फिर भी हमारे देश के अंदर बहुत कम मात्रा में थे। यानी कि हम लोग फिर भी खाने पीने की वस्तुओं के लिए, कपड़ों के लिए तरसता था हमारा देश। भले हम लोग प्रॉफिट में थे, क्या करें यार, रॉ मटेरियल तो पूरा ब्रिटेन भेजते थे, पैसा आता भी था तो हमारे किसानों के हाथ में नहीं लगता था, ब्रिटिश गवर्नमेंट खुद यूज करती थी। अब ब्रिटिशर्स ने कैसे इस पैसे को यूज किया, जरा वो पढ़ो। देखो, तो the trade surplus was not used for growth and development of the domestic country. जो भी ट्रेड सरप्लस आया ना, वो हमारे देश के ग्रोथ और डेवलपमेंट में यूज नहीं किया गया। अब यूज कहां हुआ वो सुनो। सबसे पहले administrative expenses of the British. तो बच्चा ब्रिटिश गवर्नमेंट के जो एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चे थे, गवर्नमेंट को जो सरकार चलाने के जो खर्चे थे, उनमें इस्तेमाल किया। बाकी expenses of war fought by the British government, British government ने जितने भी युद्ध लड़े उनके लिए कौन सा पैसा इस्तेमाल किया, इसी को। तो देख रहे हो यार, पैसा भारत का, रॉ मटेरियल भारत ने एक्सपोर्ट किया, कमा रहा है भारत, लेकिन इस्तेमाल कौन कर रहा है? ब्रिटिश गवर्नमेंट, अपनी मर्जी। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस पैसे को कहां कहां यूज किया? एक तो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में, दूसरा वॉर एक्सपेंस।
जो कि ब्रिटेन ने लड़े थे, ठीक है। So administrative and war expenses lead to huge drain of the wealth from the India. तो इन दो खर्चों की वजह से भारत से पूरी की पूरी वेल्थ ड्रेन होती है। तो बच्चा लोग आज की क्लास आप सभी लोगों से कहूंगा बस इतना ही, ठीक है। बाकी बच्चा लोग दो छोटे-छोटे टॉपिक थे, आपका Industrial Sector और आपका Foreign Trade. तो उम्मीद करता हूं दोनों चीजें आपको समझ में आई होंगी। और हाँ, कहीं किसी भी पॉइंट में कोई भी डाउट है, किसी भी डेटा में कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और बच्चा लोग जिस चीज के लिए आप लोग रोते हो, sir PDF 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 provide कर दो, तो पीडीएफ आप सभी के लिए कर लेता हूं मैं सेव, आपको मिलेगी Jhansi Institute of Commerce Play Store app पर। बाकी जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बच्चा लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो। फेसबुक हुआ, Instagram हुआ, Telegram हुआ और Jhansi Institute of Commerce Play Store app हुआ, सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, ये PDF Notes है वो भी आपको Jhansi Institute of Commerce Play Store app पर मिलेंगे। तो बच्चा लोग फिलहाल आज की क्लास में इतना ही, मिलता हूं आप सभी लोगों से बहुत ही जल्द नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।